देखे आज का दिन एक अथियास से एक दिन है दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र भारत की संसद में नौ गठि संसद और नौ निर्वाचित लोकसभा के मानने अध्यक्स सियोम बिरला जी ने आपात काल के पचास वर्ष पूर्ण होने पर आपात काल के विरोध में एक निंदा प्रस्ताव पारित किया है मैं उनके इस प्रयास के लिए मानने सिय बिरला जी का हिर्दै से अविनंदन करता हूँ उन्हें अंतहकरण से धन्यवा देते हुए सभी नौ निर्वाचित मानने संसस अदस्यों को अपनी हिर्दै से बधाई बे देता हूँ और इस प्रस्ताव के लिए आभार भी ब्यक्त करता हूँ हम सब जानते हैं कि 25 जून 1975 मध्यरात्री में तदकालीन कॉंग्रेस नित्रत्यों की सरकार ने सिमती इंद्रा गानिह जी के नित्रत्यों में उस सम्मिधान का गला घोंटें का कारे किया था जिस सम्मिधान की सपत लेकर के वह देश की प्रधान मंत्री बनी थी यनकेवल सम्मिधान का गला घोंटें का उनकी प्रियास कुछ सित प्रियास थे बलकि एक प्रकार से लोकतंत्र की हत्या करने का प्रियास था पचास वर्स बीटने के उपरांत कॉंग्रेस के इस काले कारनामों को जनता तक पहुँचाना या उस्यक है आज भारत की संसत ने वही कारे किया है क्योंकि कॉंग्रेस की निकाव वर्तमान निक्तरत्व जिस तरीके से देश की जनता को गुम्रह कर रहा था समिधान के नाम पर आरक्षन समाप्त करने के नाम पर इसके लिए उनके काले कारनामों से देश की जनता को उगत कराना त्यंता उस्यक है पराज भारत की संसद ने वही एत्यासिक कारे किया है कॉंग्रेस भले ही चेहरे बदले हो लेकिन आज उसका चरित राज भी वही अधिनायकवादी है तानासाही पून है लोकतांत्रिक मुल्यों और संब्धानिक संस्थाओं पर आज भी उसका विश्वास नहीं है और इसलिए भारत की हर संब्धानिक संस्था को कड़गरे में खड़ा करना भारत के बाहर जाकर के भारत के लोकतंत्र पर भारत की चुनाव की प्रक्रिया पर प्रश्ण खड़ा करना इनकी फितरत बन चुकी है कौन नहीं जानता है कि कॉंग्रेस ने समिधान लागू होने से ले करके 2014 तक 75 बार भारत के समिधान में संसुधन किये कौन नहीं जानता है क्यानुचे 356 का दुर्पयों करते वे 90 बार कॉंग्रेस ने विविन राज्यों की सरकारों को लोकतांत्रिक तरीके से चुने गई सरकारों को परखास्त करने का काम किया था कौन नहीं जानता है कि अपने राजनितिक स्वार्थों के ले कॉंग्रेस ने देश की अखंड़ता के साथ खिलवार किया और कॉंग्रेस के इन काले कारणामों की एक लंबी फेरस्त में आपात काल भी आता है आपात काल कि इस काला काली घटा को वर्तमान पेड़ी काउगत कराने के लिए आज देश की संसदनेक एथ्यासिक निर्णे लेकर के यहां निंदा प्रस्ताव पारित किया है यह सचमुच एक अभिनिंदनी प्रियास है वर्तमान पीड़ी को बताने का प्रियास है मैं नौ गट्ट संसद और नौ निर्वाचित लोक सभा के मानने अध्यक सियों बिरला जी का है इस सासी कदम के लिए हिर्दे से विनंदन करता हूँ सभी नौ निर्वाचित माने संसद सदस्यों को हिर्दे से वधाई देता हूँ और विश्वास रेक्ट करता हूँ कि वर्तमान पीड़ी को अमारी देश की संसद इसी प्रकार से इतियास के अलग-अलग कालखंड में देश के साथ किन लोगों ने किस प्रकार का बिवार किया है इस से उगत कराने का कार अगर भारत की संसद करेगी तो भारत की वर्तमान पीड़ी न क्योवल उनकी प्रतिकर्तग्य होगी बलकि उनका मार्क दर्शन प्राप्त करते भी एक नए भारत के निर्मान में अपना योगदान दे पाएगे प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी आदितनात को आप सुन रहे थे जो बता रहे थे कि कॉंगरिस ने आपातका लगाया था और आज का दिन काफी एत्यासिक है उन्होंने उम बिरला जी को बढ़ाई दी और कॉंगरिस पर करारा हमला बोला